So good morning guys, और current affairs के रिवीजन वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के current affairs का रिवीजन करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस यानी कि इंटरनेशनल यानी कि international day of sign languages ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा तेईस सितंबर को, और इसकी थीम थी sign languages are for everyone. फिर एक किचन्स ऑफ ग्रेटिट्यूड नाम की बुक को लिखा है किसने? विकास खन्ना ने। ये एक शेफ है और वैसे अभी इनको 2020 का एशिया गेम चेंजर का अवार्ड भी मिला था। फिर किसने गोल्फ क्लब चैंपियनशिप जीती? तो आंसर होगा एशले बार्टी ने। वैसे तो ये ऑस्ट्रेलिया की टेनिस प्लेयर है, लेकिन अभी इन्होंने ये गोल्फ चैंपियनशिप जीती है। फिर है भारत सरकार देश का पहला चिकित्सा उपकरण पार्क ये कहाँ पे स्थापित करेगी? तो आंसर होगा केरल में। फिर है टूर डे फ्रांस 2020 ये रेस किसने जीती? ये जीती है तादेज पोगाकर ने, और ये रेस जीतने वाले ये स्लोवेनिया के पहले व्यक्ति हैं। फिर एक कौन सी विमानन कंपनी 2035 तक दुनिया का पहला वाणिज्यिक हाइड्रोजन विमान लॉन्च करेगी? तो आंसर होगा एयरबस। ये यूरोपियन मल्टीनेशनल एरोस्पेस कंपनी है एयरबस, जिसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको नीदरलैंड में। फिर एक किस राज्य सरकार ने किसान कल्याण योजना शुरू की? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश सरकार ने। इसमें जो मध्य प्रदेश सरकार होगी अपने राज्य के किसानों को साल में चार हजार रुपये देगी। जिस तरह से केंद्र की एक योजना है ना, किसान सम्मान निधि योजना, उसमें केंद्र सरकार किसानों को छः हजार रुपये देती है एक साल में, तीन किश्तों में देती है, दो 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 हजार करके, इस तरह से। फिर है एक सौ सातवीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा बेंगलुरु में, जिसकी थीम है विज्ञान और प्रौद्योगिकी ग्रामीण विकास। फिर है Asian football confederation task force में किसे शामिल किया गया? तो आंसर होगा रिटायर्ड कर्नल गिरिजा मुंगली को। फिर अगला प्रश्न है अभ्यास, ये एक ड्रोन है, इसका सफल परीक्षण अभी भी किसने किया? डीआरडीओ ने किया, उड़ीसा के टेस्ट फायरिंग रेंज में किया। बढ़ते हैं आगे। फिर है सीबीएसई के अध्यक्ष के रूप में अभी किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा मनोज आहूजा को। फिर है किस राज्य के तेलिया रुमाल को जीआई टैग मिला है? तो आंसर होगा तेलंगाना। तेलंगाना के तेलिया रुमाल को मिला है अभी जीआई टैग। फिर है फेड कप हार्ट अवार्ड जीतने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो आंसर होगा सानिया मिर्जा बनी है। फेड कप ये महिलाओं का टेनिस टूर्नामेंट होता है। अच्छा, वैसे अभी फेड कप का नाम बदल करके किसके नाम पे रखा गया था? चलो ये प्रश्न मेरा आपसे रहेगा, आपको बताना है, अगर आपको आता है तो कमेंट बॉक्स में बताओ किसके नाम पे रखा गया। फिर है सेबेस्टियन वेटेल, ये इस साल के अंत तक फेरारी से अलग हो जाएंगे। आपसे पूछा जा रहा है ये किस देश से हैं, तो ये जर्मनी से हैं।
और फेरारी के ये ड्राइवर हैं। फिर है फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप, ये कब तक के लिए भी इसे स्थगित कर दिया गया, यानी कि अब कब होगा ये? ये अब 2021 में होगा, पहले 2020 में होना था। और कहाँ पे? भारत में, भारत के पाँच शहरों में, अहमदाबाद, भुवनेश्वर, गुवाहाटी, कोलकाता और मुंबई में। फीफा का हेडक्वार्टर मिलेगा आपको ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। फिर है साइकिलिस्ट हैं रेमो डी ग्रेगोरियो, अभी इनको अंतर्राष्ट्रीय साइकिलिंग संघ के द्वारा चार साल के लिए बैन कर दिया गया। किस देश से हैं ये? ये फ्रांस से हैं और ये इंटरनेशनल साइकिलिंग एसोसिएशन का हेडक्वार्टर है आइजिल स्विट्जरलैंड। फिर है होम डिलीवरी को अनिवार्य रूप से कैशलेस कर दिया था अभी किसने? अहमदाबाद ने। फिर है एमएसएमई मंत्रालय ने कौन सा पोर्टल लॉन्च किया था? Champion portal. एमएसएमई मंत्री हमारे नितिन गडकरी जी हैं और एमएसएमई मंत्रालय में भी नए सचिव बने थे अरविंद कुमार शर्मा। तो बेसिकली ये जो पोर्टल है चैंपियन, ये एमएसएमई सेक्टर्स की शिकायतों को हल करने के लिए और उन्हें प्रोत्साहित करने के लिए, बेसिकली उनकी मदद करने के लिए है। फिर एक डिजिटल सम्मेलन रीस्टार्ट का आयोजन आ, किसने किया? कॉन्फ्रेंस ऑफ इंडियन इंडस्ट्री ने। फिर है भारतीय खिलाड़ी मनमीत सिंह वालिया का निधन हो गया, इनका संबंध किस खेल से है? तो आंसर होगा टेबल टेनिस से। बढ़ते हैं आगे। तो चलिए कल के current affairs को भी रिवाइज कर लेते हैं। पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, वेगा मेन ब्रांड ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो आंसर होगा रोहित शर्मा को। तो ये मेल ग्रूमिंग प्रोडक्ट्स के लिए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। अभी इनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार भी मिला था और अभी कुछ समय पहले स्पोर्ट्स आईवियर ब्रांड है ओकले, उसके भी ये ब्रांड एम्बेसडर बने थे रोहित शर्मा। फिर डेनमार्क ओपन 2020 में मेन सिंगल का टाइटल किसने जीता? एंडर्स एंटोनसेन ने, ये डेनमार्क से ही है। और इसमें वुमेन सिंगल का टाइटल जीता था नोजोमी ओकुहारा ने, जो कि जापान से है, जापान की बैडमिंटन प्लेयर है। फिर है विश्व सांख्यिकी दिवस, वर्ल्ड स्टैटिस्टिक डे, ये हम हर पाँच साल में एक बार मनाते हैं। अभी मनाया हमने 20 अक्टूबर को और इसकी थीम थी connecting the world with data we can trust. और 20 अक्टूबर को ही वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे ये भी हमने मनाया, जिसकी थीम थी डेट्स ऑस्टियोपोरोसिस। ये एक बीमारी होती है जिसमें हड्डियां बहुत कमज़ोर हो जाती है, हल्की सी चोट से भी हड्डी टूट सकती है। एक नेशनल स्टैटिस्टिक डे भी होता है जो तो हम हर साल मनाते हैं, 29 जून को मनाते हैं। फिर राजस्थान में डेयरी किसानों के लिए मो पे पेमेंट को शुरू किया अभी आईआईटी मद्रास ने। तो इस पेमेंट सर्विस के थ्रू जो भी डेयरी अधिकारी होते हैं, ऑफिसर्स होते हैं, वो डेयरी किसानों को उनके दूध के बदले जो भी उनका पेमेंट बनता है उसको डिजिटली उनके बैंक में जमा कर पाएंगे। फिर है एशिया पावर इंडेक्स 2020 में भारत की रैंक क्या रही? भारत चौथे स्थान पर रहा है, जबकि एशिया प्रशांत को प्रभावित करने वाले सबसे शक्तिशाली देश के रूप में अमेरिका को नामित किया गया। पहले नंबर पे अमेरिका, दूसरे पे चाइना, तीसरे पे जापान और चौथे पे भारत। फिर है हींग की खेती भारत में पहली बार किस राज्य में की गई? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश में। फिर है किस राज्य में काती बिहू फेस्टिवल मनाया गया? तो आंसर होगा असम में।
यह अक्टूबर के मिड में होता है जब फसलें उगने की अवस्था में होती है तब। वैसे बिहू महोत्सव तो आप जानते ही हो, बिहू नृत्य भी होता है, वो भी असम में ही होता है। अभी किस राज्य की गवर्नर ने महिलाओं की सुरक्षा के लिए सेफ सिटी प्रोजेक्ट शुरू किया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश की गवर्नर ने, जो है आनंदीबेन पटेल। फिर चंद्रमा पर फोर जी नेटवर्क तैनात करने के लिए नासा ने किस कंपनी को चुना? तो नोकिया को। नोकिया फिनलैंड की कंपनी है, जिसके सीईओ अभी नए बने थे पेका लुंडमार्क। फिर है किस राज्य सरकार के द्वारा थूकने पर पाँच सौ रुपये का जुर्माना लगाया जाएगा? मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में Railway परिसर में अगर कोई थूकता हुआ पाया जाता है तो पाँच सौ रुपये का फाइन लगेगा उस पर। ये कोविड नाइन्टीन के संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए ये सब किया जा रहा है। फिर है, फिर से लॉकडाउन लगाने वाला यूरोप का पहला देश कौन सा बन गया? वेल्स, ये यूके का पार्ट है, जिसकी कैपिटल कार्डिफ है। फिर किस राज्य के आसन कंजर्वेशन रिजर्व को रामसर साइटों में शामिल किया गया? तो ये कंजर्वेशन रिजर्व है आपका उत्तराखंड का। और इस तरह से अब भारत में टोटल रामसर साइट्स हो गई हैं थर्टी नाइन। बढ़ते हैं आगे। तो चलिए स्टैटिक क्वेश्चंस को भी कवर करते हैं। पहला प्रश्न पूछ रहे हैं, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ है? जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। फिर है विश्व मौसम विज्ञान संगठन, ये हेडक्वार्टर आपको मिलेगा वहीं पे जेनेवा स्विट्जरलैंड में ही। फिर है विश्व पर्यटन संगठन यानी कि वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, ये मिलेगा आपको मैड्रिड स्पेन में। फिर है विश्व खाद्य कार्यक्रम वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा रोम इटली में। फिर है आईपीएल में शामिल होने वाले पहले अमेरिकी खिलाड़ी अभी कौन बने, जो आईपीएल चल रहा है ना आपका तेरहवा तेरहवा एडिशन है, ये चल रहा है यूनाइटेड अरब अमीरात में। तो इसमें पहले अमेरिकी खिलाड़ी कौन बने शामिल होने वाले, तो आंसर होगा अली खान। फिर आईपीएल के इतिहास में एक ही टीम के लिए सौ मैचेस खेलने वाले एकमात्र कप्तान बने महेंद्र सिंह धोनी, चेन्नई सुपर किंग के कप्तान है। फिर इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का हेडक्वार्टर यह है वॉशिंगटन डीसी में और इसकी मैनेजिंग डायरेक्टर हैं क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। फिर है आईजी नोबेल पुरस्कार 2020, इससे सम्मानित किया गया किस भारतीय को, तो आंसर होगा नरेंद्र मोदी जी को। फिर है रॉ के चीफ कौन है? रॉ के चीफ सामंत गोयल है, पिछले साल ही नए बने थे। फिर है विश्व अल्जाइमर दिवस, वर्ल्ड अल्जाइमर डे 21 सितंबर को मनाते हैं और थीम थी लेट्स टॉक अबाउट टुगेदर। बढ़ते हैं आगे। अच्छा गाइज, अगर आप में से कोई स्टूडेंट बैंक एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा है तो आपके लिए एक आवश्यक सूचना। सबसे पहले तो एक फ्री लाइव टेस्ट कंडक्ट करवाया जा रहा है आप सभी बैंकिंग एस्पिरेंट्स के लिए। तो अनअकैडमी लेकर के आया है अकोलेड स्कॉलरशिप टेस्ट और ये टेस्ट बिल्कुल आपके प्री एग्जाम की तरह होगा, उसी पैटर्न पे होगा जैसा आप रियल में आईबीपीएस का एग्जाम देने जाते हैं, उसी तरह से क्वेश्चन आपके सेट होंगे।
नेगेटिव मार्किंग होगा, टाइम सेट होगा क्वेश्चंस का, और जब आप टेस्ट सबमिट कर दोगे तो आपको आपकी रिपोर्ट भी शो होगी, ताकि आपको ये पता चलेगा कि आपने कैसा परफॉर्म किया है, आपके क्या स्ट्रॉन्ग पॉइंट हैं, क्या वीक पॉइंट है, और आपकी वीकनेस आपको पता चलना जरूरी है, क्योंकि वीकनेस पता चलेगी तो आप उन्हें सही कर पाओगे सही टाइम पे, एक स्ट्रेटजी बना करके। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये जो फ्री टेस्ट होगा ये केवल एक बार नहीं होगा, आप इसे हर महीने की 18 तारीख को फ्री में दे पाओगे। और इस मंथ जो टारगेट एग्जाम है वो रखा है आईबीपीएस क्लर्क प्री का। अच्छा, और इससे भी बड़ी बात, आप अपनी कमियों को दूर करके और अच्छा परफॉर्म करो, इसके लिए आपको एनकरेज भी किया जाएगा। कैसे? टॉप फाइव स्टूडेंट्स को प्राइज दे करके, जिसमें फर्स्ट प्राइज होगा पांच हजार रुपए का अमेजन वाउचर, सेकंड प्राइज चार हजार रुपए का अमेजन वाउचर, थर्ड प्राइज होगा तीन हजार रुपए का अमेजन वाउचर और फोर्थ प्राइज होगा दो हजार रुपए का अमेजन वाउचर और पांचवा प्राइज होगा एक हजार रुपए का अमेजन वाउचर। मतलब देख रहे हो, आपको एक रुपया भी नहीं देना है, ऊपर से आपको अपनी तैयारी को टेस्ट करने का मौका भी मिल रहा है और अगर आप अच्छा स्कोर कर रहे हो तो आपको प्राइज भी मिल रहा है। तो अगर आप भी बैंक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप भी इन टेस्ट का बेनिफिट उठा सकते हैं और ये प्राइज अपने नाम कर सकते हैं। तो ये टेस्ट आपको कैसे देना है, कहाँ पे देना है, उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इंपॉर्टेंट डेज की बात करेंगे तो पहला प्रश्न है वर्ल्ड चेस डे, ये हमने कब मनाया? तो आंसर होगा 20 जुलाई को, और इसकी थीम रही थी चेस फॉर रिकवरिंग बेटर। फिर है नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे, ये हमने मनाया 23 जुलाई को, राष्ट्रीय प्रसारण दिवस। फिर है world IVF day, in vitro fertilization day, तो आंसर होगा 25 जुलाई को मनाया, और पहली टेस्ट ट्यूब बेबी का नाम था लुइस ब्राउन। फिर है वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे, ये हमने 29 जुलाई को मनाया और इसकी थीम क्या थी? Hepatitis free future. फिर है वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे, विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस, 28 जुलाई को मनाया। फिर इंटरनेशनल टाइगर डे, विश्व बाघ दिवस, ये हमने 29 जुलाई को मनाया। वैसे एक शेर दिवस भी होता है, लायन डे, 10 अगस्त को मनाते हैं। फिर है विश्व संस्कृत दिवस, 3 जुलाई को मनाया। फिर है नेशनल हैंडलूम डे, ये हमने मनाया 7 अगस्त को। फिर है विश्व आदिवासी दिवस, यानी कि वर्ल्ड ट्राइबल डे, 9 अगस्त को मनाया। 9 अगस्त को आप वैसे जानते हो नागासाकी डे भी होता है, हिरोशिमा डे तो 6 अगस्त को होता है। फिर है वर्ल्ड बायोफ्यूल डे, विश्व जैव ईंधन दिवस, ये हम 10 अगस्त को मनाते हैं और इसकी थीम थी इस बार बायोफ्यूल्स टुवर्ड्स आत्मनिर्भर भारत। तो गाइज ये था आज का हमारा current affairs का रिवीजन वाला वीडियो। वीडियो अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना और इसे लाइक करना मत भूलना।
अच्छा, एक और बात, अभी मैंने आपको जो स्कॉलरशिप टेस्ट के बारे में बताया है उसके अलावा Unacademy India's largest learning platform पर प्लस सब्सक्रिप्शन लेकर आप सारे एडुकेटर्स के कोर्सेज, उनके रिकॉर्डेड या लाइव वीडियोस, मॉक टेस्ट वगैरह, previous year questions, doubt sessions, ये सब एक्सेस कर सकते हैं। और इतना ही नहीं, crack exam 10 promo code use करके आपको मिलेगा इंस्टेंट 10% डिस्काउंट। तो ये अपॉर्चुनिटी बिल्कुल मिस मत कीजिए, जल्दी से एनरोल करें, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अच्छा, अब चलिए हमेशा की तरह कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइएगा और देखिएगा कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।